अनूप की कहानी मैं बताऊंगा अनूप इसी आईटी बॉंबे का पढ़ा हुआ है एक जवाना था जब अनूप के घर में खाने को कुछ नहीं था उसकी मा रो रही थी कि कहां से बच्चे को खाना दे और अनूप रो रहा था मा खाना दो खाना दो अनूप के पिता से बरदास कर पाना मुस्किल था तो अनूप के फादर ने बोला कि ठीक है मैं कुछ खाना लेके आता हूँ कुछ चावल लेके आता हूँ तब तक तुम बरतन में पानी गरम करो जब तक पानी बॉयल होगा गरम होगा तब तक मैं चावल थोड़ा किसी से गाव में उधार मांग के ले आऊँगा फिर हम लोग चावल और सॉल्ड खा लेंगे भला ठीक है भई आज 20 साल से भी उपर हो गए उसके फादर जो चावल लाने गए गरीवी से घर छोड़ दिया अनूप के लिए बहुत संकट का टाइम था कैसे उपढ़ेगा कहां से जाएगा उसकी मा क्या करेगी रोने लगी पूरा खोजने लगी क्या होगी जिन्दगी की अब मजदूरी करते थे फादर मजदूरी करते वाला भी नहीं कहीं से कुछ आने वाला भी नहीं क्या होगा आगे की जिन्दगी क्या होगी लेकिन मा हिम्मत नहीं हारी बच्चे को पढ़ाई 7 किलومیٹر पैदल अनूप जाता था पढ़ते 7 किलومیٹर पैदलाता था बिहार का सासाराम डिस्टिक नकसल डिस्टिक खैर ऐसे करते करते है अनूप 10th पास किया 10th पास करने के बाद पटना में घुमता है कई जगहों पर कि मुझे आगे बढ़ना जीवन में इंजिनियरिंग की तैयारी करते हैं कोई आसरा नहीं हमारे बारे में जनकारी मिलती है कि भाई सुपर थट्टी एक और नाई जैसा ने जहां बच्चों को घर में रखकर अपने साथ खाना पीना सब दिया जाता और पढ़ाया जाता अनूप आता है और दो साल रात दिन एक क करके मेहनत करता है लेकिन वो दिन भी याद है जब अनूप पहली दफा हमारे घर आया था अपनी मा के साथ तो उनकी मा के पैरों में चपल नहीं था अनूप के पैरों में चपल नहीं था उनने पूछा कि भाई आप कितने दिनों से पटना में घूम रहें क्या चाहते हैं होटलों जैसे स्कूल है, जहाँ बच्चे पढ़ नहीं रहे, वाटसेप खेल रहे मोवाइल-मोवाइल खेल रहे और एक ऐसी जगह है, जहाँ गाउँ है, दिहात है अनूप जैसा लड़का पढ़ना चाहता है पढ़ाई, पढ़ाई, पढ़ाई के लिए घूम रहा है खेर अनुप हमारे पास आता है दो साल मेहनत करता है मुझे भी पता नहीं चलता है कि इतना अच्छा करेगा जब रिजल्ट आता है तो मैं भी देखकर हैरान हो गया उसका एडमिसन आइटी बॉम्बे में हो जाता है आईएटी बॉम्बे से क्वालिफाई करने के बाद चार साल में भी यहाँ आईएटी के बॉम्बे में कई एतिहासी काम किया इस्टुडेंट के लिए उनके भलाई के लिए पहली नौकरी उसकी लगती है बुर्ज खलीफा में दुबई और आज यही पर पवई में एक छोटी सी कंपनी की सुरुवात की है कुछ आईटी एंस के साथ और आज मा को अपने अच्छे फ्लैट में यहाँ पर रखे हुए है और आराम से रह रहा है ऐसी एक कहानी नहीं है चाहे धरमबीर के फादर ट्रक ड्राइवर का काम करते थे ट्रक ड्राइवरी करते थे पटना से कलकत्ता ट्रक चलाते थे कभी पटना से दिल्ली ट्रक लेके जाते थे यह जिन्दगी थी धरमबीर की आज धरमबीर भी आयाईटी बॉमबे से होकर सड़कों पर घूम कर रेलवे स्टेशन पर गूप कर आखवार मैकजीन बेचते थे पिता का साथ देने के लिए बच्ची भी घूम घूम कर बेचती थी साम को बच्ची एक दिन आखवार में पढ़ती है सुपर 30 के बारे में पटना जाती है मेहनत करती है और आज वही बच्ची आयाइटी रूर्की से पास आउट होके मैक्रो सॉफ्ट में नौकरी कर रही है ऐसी बहुत सारी कहानिया अभी तक हमने 480 बच्ची ओं को ऐसे बच्चे को जिनके पिता जी रिक्सा चला रहे है जिनके पिता जी आटो ड्राइबर है मजदूरी कर रहे है प्यून का काम कर रहे है वह ऐसे बच्चों को वह ऐसे परिवार के बच्चों को अपने घर मैंने लाया रखा मा खाना बनाई वाइफ और भाई ने पूरी ताकत लगाई इसको कि अच्छा कैसे किया जाए हम लोग पढ़ाए लिखा है और उतने में से आपको जानकर खुशी होए कि चारसो असी बच्चे में 422 बच्चे IIT कहीं ने कहीं सेट हो गए नौकरी कर रहे हैं और बाकी बच्चे भी NIT वेगर वेगर ती लंबी कहानी है संचेप में ये मैं बताना हूँ कि जीवन एक संगहर से दोस्तों आप जहां भी हैं वहां अच्छा कर सकते हैं कभी आप ये निरास नो हो कि मैं की स्कूल में प्रिंस्पल हूँ मैं क्या कर सकती हूँ अरे मैं तो प्रिंस्पल भी नहीं मामूली टीचर हूँ मैं कैसे बदलावला सकता हो अरे आनंद कुमार भी कुछ नहीं है क्या है ना कोई साइन्टिस्ट है ना कोई बड़ा मैथमेटिसियन है कहने के लिए मैथमेटिसियन है और हमारा पेपर पबलिस हुआ था अब IIT को देखकर एक बात या दे अभी अजय भाई हमारे साथ है अच्छा काम करा है अजय भाई भी अजय भाई अभी आएंगे हमारे बात दो मिनट औभी अपनी बातों को रखेंगे इन्हों ने देखा कि सुबर थल्टी का एक प्रयास है तो सुबर थल्टी का जब एक प्रयास चल रहा है तो मैं भी कुछ करू तब इन्होंने मेडिकल के लिए बच्चों को तयार करना स्टार्ट किया उसका नाम रखा जिन्दगी और आज हर साल कुछ न कुछ बच्चे सरकारी मेडिकल कॉलेज में इनके सहीयोक से जा रहे हैं और सबसे बड़ी बात इन्होंने कही कि चलिए आज सी टॉक में मैं भी चल रहा हूँ आपके साथ हमके चलिए और हम भी कुछ बोलेंगे दो-चार मिनेट हमको बहुत खुश हूँ कि देखिए सोसल इंपक्ट क्या है कोई आदमी कैसे समाज में बदलाव लाता है इसको जनकारी मिलेगी ये एक छोटे बोटा अपना काम करते थे जुकेसन का लेकिन इनको लगा कि नहीं मेडकल के लिए बच्चे को पढ़ाया जाए तो आप लोगों में से भी कई लोग बदलाव ला सकते तो ही हम अपने बड़े भाई जैसे अजय भाई को बता रहते हैं हमारे एक स्टुडेंट है अनिरुद अनिरुद सिनह भी क्या करते हैं ऑनलाइन के जरिये सोसल जस्टिस के बहाने कई जगहों पर बच्चों को पढ़ाते हैं जहां तहां मान सम्मान भी मिलता है तो ऐसे कई लोग जूड रहे हैं हमसे कोई ज़रूरी नहीं कि आई आई ट साल पीछे समय घूम गया जब मैं आई टी के गेट से घूमा में घूसा तब चौबीस साल पले नाई लगभग नाइन्टीन नाइन्टीफोर कोई गर्मी के महीना में भारत सरकार का एक अंग है नेशनल बोर्ट फोर हाईयर मैथमेटिक्स तो वो प्रोग्राम इसी आई ट चला और उसमें बड़े-बड़े मैथमेटिसियन या तो आई टी के बॉंबे के रहें या बाहर के लोग आके पढ़ाये और ट्रेंड किया उन लोग और उसी का परिणाम है कि उसके बाद मैथमेटिक्स में इंट्रेस्ट और मेरा बढ़ता गया उस आई टी के सामने और मैं सोचा भी नहीं था कि जब उसी आई एई टी में और जा है ट्रेनिंग किया और आज मुझे कितनी कुर्षी है बता नहीं सकता हूं कि उसी आई एई टी में मैं आईजे स्पीकर बोल रहा हूं तो हमारे बोलने का बक्स देही है दोस्तों कि आप कभी भी सपनों को छोटा मत देखिए अभी हमारे भाई अजय भाई हमारे साथ थे जस्ट बात्चीत के लाजे में बोराओ कोई भासन टाइप कर नहीं बात्चीत में बोला पूछा कि आप कभी सोचे थे कि आप पर एक फि स्कूल पर स्थितिया हो कितने भी दिक्कतों का सामना करना हो धारा के बिरुद बहना है और पत्थर का सीना एक दिन तोड़ के दिखाना है समाज को कि अगर चाहत है तो आप कुछ कर सकते हैं इतना तो मैं जरूर सोचा था कुछ नहीं था एक सरकारी स्कूल में पढ़ता था जैसा कि रंजन ने बताया नहीं खिरकी थे न दरवाजे ठीक से थे टीचर आते थे कभी नहीं आते थे कोई भरोसा नहीं था लगी गौर्मेंट इस्कूल से परते परते टेंथ पास किया मैथमेटिक्स में इंट्रेस्ट डेवलब किया लोग उस जवाने में पटना से बा होता है तो कहीं न कहीं सहायता आपको मिलेगी आप कहीं भगवान सहायता देंगे या आप कहीं प्रकृति सहायता देगी जो नाम ले लिज लेकिन आपको मदद करने वाले लोग भी लेगे आए मदद करने वाले लोग हमारे टीचर से बहुत एप्रिसियेट किया बहुत इ ठीकाना नहीं था जब हमारे पास लेटर आया कि आपका पेपर Mathematical Gadget जैसे जन्रल में पबलिस हो रहा है सोचिए कि कितना खुशी होगी कि मैंने PhD किये हुए लोग वहां भेजते हैं प्रोफेसर भेजते हैं आजे एस्टुडेंट हमने भेजा उसमें भी पतना के एक छोटे से साहर के एक छोटे से कॉलेज से और वो पबलिस हुआ Cambridge University से ओफर आया उसी के बेसिस पर Higher Education in Mathematics बहुत जगह बहुत जगह चरचा हुई पतना में कॉलेज में हर जगह चरचा हुई कि भाई एक बच्चा को अभी ही PhD के लिए आया ओफर कब जबकि वो graduation भी पूरा नहीं किया है तब बहुत चरचा हुई परिवार संयुक्त परिवार चाचा चाची सब रेल्वे लाइन के किराने रहने वाला परिवार जिसके फादर डांक विभाग में बोड़ा उठाते थे चिठियों का बोड़ा रखते थे चिठी चारते थे सौटर का काम करते थे वैसा परिवार के लड़का के पास इंगल रूप्या नहीं दिया भेश से ही भीख मिलता है हमने सुना था अब लोग चंदा देने के लिए आ जाते है शुपर 30 चला रहें बहुत अच्छा प्रगाम चला रहें बच्चा चा कर रहें लेलो पैसे-ले लो पैसे वैसो तो उस जवाने में जब पैसा नहीं लिया तो आज क पैसा आता है 300 बच्चों को घर में रखकर खाना खिला के पढ़ा लिखा के हम लोग आगे बढ़ाते हैं फिर हम लोग पीछे आते हैं तो अब हुआ भाई अब नहीं जा सकता है तरह तरह के politician से मुलाकात होई, minister से मुलाकात होई, कोई मदद नहीं के बैपारियों से मुलाकात होई, यहां के अखवार सामना में, जनसत्ता में, सारे अखवारों में, हिंदू में खवर आई, कहीं कोई मदद नहीं लिए, पिता जी का sudden death हो जाता है, चिंता थी, हम लोग बार बार समझ जाते थे पिताजी आप चिंतित नहों, उनका सदेंड डेथ हो जाता है, केमरी जाने का सपना तूट जाता है, सोचिए, क्या था हमारे पास, कुछ नहीं था, एक मामूली ग्रिजुएशन का सटीफिकेट कुछ नहीं था, लाइफ मेना मास्टर डिगरी पूरा किया था, पी मेरे पास कुछ नहीं है, पिताजी के जगह पर सरकारी नौक्री मेरे, वही कर लो, वहीं से खुस हो जाओ, लेकिन सोजा, नहीं, नौकरी नहीं करेंगे, घूम घूम कर हम पापर बेचते थे, माँ पापर बेल बेल के बनाती थी, हम दोनों भाई घूम घूम कर सडक पर ब यहीं आपके केड़ी जोसी साहब के उस्ताब बढ़ाते थे, वो प्रोग्राम में आया था, सबसे परचे हो गया, सबसे गुरुसिस्ति का समंध हो गया, तो समंध भी अच्छा बनाईए, ये भी एक है, जिंदगी के सफलता का दो ही मंत्र है, अच्छा समंध बनाईए, दूसरा कड़ी महनत करिए, अगर ये दो चीज करते हैं, तो जीवन में आप आगे बढ़ते हैं, तो अच्छे समंध से, सब लोगों ने उस साहित किया, करते-करते कुछ नहीं मिला, तो सलम के बच्चे उसको पढ़ाना स्टार्ट किया, पढ़ाते-पढ़ाते-पढ़ात टीचर है, उसको आगे बढ़ना, क्या करना है भाई, ऐसे बच्चों को पढ़ाओ, जिसके पास साधन स्विधाय नहीं है, मेरिट है, सोपर थट्टी की सुरुवात की, सोपर थट्टी की सुरुवात की, सोपर थट्टी पे सफलता मिन ले लगे, पूरा पटना का संचालक समीती एक हो गया, सब माफियाओं से हमला कराया, गोलिया चली, हब पर छूडे चले, चाकू चले, बहुत सारी बाते हुए, कई हमारा नॉन टीचिंग स्टाफ घायल रहा, बहुत लंबी कहानी, पीम सी एच में भरती रहा, बहुत सारा लगा, लेकिन फिर बिहार सरकार अभी भी चार सिकूरिटी गाड दी हुए, उतना साल से बंदरा साल से भी उपर हो गया, हमला होते रहे, लेकिन अब हमला उमला नहीं होता, आप कोई नकली सुपर थटी खोल के कहीं से चंदा उठा लिया, कोई को तो तरह तरह के अस्विधाय आएंगे, इन तमाम परतिकूल परिस्थितियों में, हम अपना काम करते रहे, कि नहीं काम करना है, बच्चों को आगे बढ़ाना है, उनके लक्ष को बढ़ाना है, और आपको जानके खुसी होगी, कि अगले साल, जब आप रियल्ट देखिए गा, आई-ई-ट का, तो हमारे 90 बच्चे आई-ट में रखी हैं, हम अपने अनभाव के अधार पर बता रहें, पहला आप में परवल प्यास होनी चाहिए, आप कुछ अच्छा करना चाहते हैं, कुछ बदलाओ लाना चाहते हैं, भले ही आप छोटा काम करते हो, भले ही आप काम को कभी छोटा ना कहें, भले ही आप छोटे प पर्वलक्यास करना है। मुझे अच्छा जर्णलिस्ट बनना है। मुझे se Tok को इतने उचाई पर ले जाना है कि American में इसका conference हो, Australia में conference हो, दुवई में conference हो, करना है C-Talk को आगे ले जाना है, परवल प्यास. दूसरी बात है, positive thinking होगा, जरूर घटना है घटेगी, जब बड़े-बड़े लोगों की कहानिया में पढ़ता हूं, कैसे गरीवी से निकल के आगे मकाम हासिल किया, आनन्द कुमार एक प्लस-टूग का मास्टर होकर उस पर बायो-पिक बन रही है सी टॉक भी एक दिन जरूर बड़ा बच्चा बच्चा मोवाइल पर देखना हुआ नजराया माकूं मम्मी पापा डाटेगं ए क्या कर रहे हैं और स्थिटाप देखो देखो मोवाइल ज़्यादा भरे लेगिन एक दीन ऐसा आएगा कि बाहर भी प्रोजेक्टर का परदा लगा हुआ रहेगा अलोग देखते रहेंगे मुझे भी टी करते दो प्रयास करते रहना है और चौथी सबसे बड़ी बात है मेरे दोस्तों असीम धैर्च ग्रेट पेसेंस पेसेंस रखन है बहुत बार हम प्रोजेक्ट चलाते बहुत काम करते फेल हो जाता है जब हम बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट किया था तो दो बच्चा को पढ़ाना स्टार्ट किया भाई को बोला भाई दो बच्चा है ऐसा है तुम लाओ हम उसको पढ़ाते हैं मैथमेटिक्स का कि दो चार बच्चा और लाया फिर दो चार दिन में उभी भाग गया कि बड़ा डिप्रेशन फ्रस्टेशन बेचती तो अलग कि क्या मैंने पेपर लिखा भाई को बोला कि देख भाई वा उभी भाग गया बोला कि ताब लड़का फंसाना पॉस्बूल नहीं है अब आपका रेकॉड खराब गया महला में कॉणफिडेंस डूज हो जाता है मेरे दोस्तो अप अच्छा काम करते रहें सफलता नहीं मिलेगी कॉणफिदेंस लूज हो जाता है लेकिन फिर लगा कि नहीं स्वामी विवेकानंद करते थे धैर्ज बनाया रखो बना के देख ते धैर एक कठीन परिस्तितियों धैज बनाए रखिएगा सफलता आपकी चरण जरूर चुमेंगी और अगर ये बातों को लेके चलिएगा तो सच में सी टॉक की सार्थकता कब होगी जब हमने आपको कुछ किया उसका लाभाब को मिलेगा और एक साल बात दो साल बात कभी सी टॉक का और कोई कॉंसेप्ट देखिएगा कोई उनका टॉक सुनिएगा तो हमारी याद आएगी तो मुझे लगेगा कि मेरा यहाना सच में सफल हुआ बहुत बहुत